ब्रक्ति के अने एक जन्म होते हैं संत कभीर साहम ने कहा लाग चोराशी भरम के लाग चोराशी भरम के पड़पे अठकी आए अब री पासा ना पड़े तो फिर चोराशी जाए तो चोराशी लाग जोने में जी भटकता है एक बाद धुरुबजी महराज तपश्या कर रहे थे तो भगवान चे महना की साधना में भगवान विश्णु को परकट कर लिया हो दर्सन देने आए गरूर परसबार हो कर दिया तो बड़े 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 देशी भूनी में तपश्या कर रहे थे तो उन्होंने कहां कि भगवान दुरुबजी महराज राजा के बेटा है कि उन्होंने छे महरां तपश्या किया तो आप इसको दर्सन देने के लिए आ गए लेकिन हम लोग तो दस-दस हजार बड़ से पचास-पचास-जार बड़ से तपश्या कर रहे हैं तो लोग को दर्सन देने के लिए नहीं आया है इसका मतलब आप में विद्वाइथ है वेद है राजा का बेटा है तो दर्सन दिया और हम गरीब के बेटा हैं तो आपने दर्सन नहीं दिया तो भगवान विश्नु न भगवान विश्नु ने पहाड को लाट से ठोकर मारा तो एक चट्रा नुखर गया तो इसमें डिखा एक स्वुराख है तो भगवान विश्नु अंदर गए रिशी मूरी भी अंदर आए तो अंदर अंदर चले गए तो देखा बस पहाड़ हड़ी की डेर है कि मैं हड़ी क पहाड़ है और एक इसके हड़ी है तो जानते हो बना नहीं हमें मालूम नहीं है इतना जर्म लिया है मरा है हमारी भक्ती किया है तो इस जर्म में से महिना में हमको प्राप्तर लिया है जर्म जर्म मुनिद्यतम कराई अंतरा मुख आब अतना है श्री सत्गुरु महराज की बिंग आए तो आए